Indigenous studies in character strength. Character strengths की हम पहले भी बात कर चुके हैं। सिफ़ात का, वर्चूज़ का एक मॉडल है जिसमें 24 करेक्टर स्ट्रेंथ्स, ये एक इंटरनेशनल मॉडल है जो तमाम कल्चर्स, तमाम रिलीजन्स में किरदार के हवाले से जो भी ताकतें, खूबियाँ बताई गई हैं, उन सबको जमा करके जब उन्होंने एक मॉडल बनाया तो ये 24 करेक्टर स्ट्रेंथ्स बनी, जो उनके ख़्याल में छः किरदारी सिफ़ात में या वर्चूज़ में डिवाइड होती हैं। इसमें जो इंडिजिनस यानी लोकल पाकिस्तानी स्टडीज़ हुई हैं, उनमें से 2013 से 2023 तक पहली, दूसरी और तीसरी study Punjab University Institute of Applied Psychology में और चौथी स्टडी नूर इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में हुई है। हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा स्टडीज़ नहीं हुई कैरेक्टर स्ट्रेंथ्स पे और इसका आगाज़ 2013 से ही हुआ था, जब पहली दफ़ा एक पीएचडी स्टडी में डॉक्टर अफीफ़ा ने ये टॉपिक उठाया। अच्छा, उसमें देखने वाली बात यह है कि जो इंटरनेशनल डेवलप किया पीटर एंड सेलेगमैन ने, क्या वही किरदारी सिफ़ात हैं, क्या वही कैरेक्टर स्ट्रेंथ्स हैं, और क्या वो 24 कैरेक्टर स्ट्रेंथ्स अगर तमाम कल्चर्स में जैसे क्रिएटिविटी है, लव ऑफ लर्निंग है और पेशेंस है, करेज है, सोशल इंटेलिजेंस है, सेल्फ रेगुलेशन है, स्पिरिचुअलिटी है, ग्रेटिट्यूड, होप, क्या ये 24 तो हम एग्री करते हैं कि तमाम कल्चर्स में है, इस पर बहुत रिसर्च साबित कर चुकी है, लेकिन ये 24 जो है क्या छः वर्चूज़ के अंडर, छः सिफ़ात मेन कैटेगरीज के अंडर ही डिवाइड होती हैं? तो इन स्टडीज़ से क्या पता चला? जो पहली स्टडी है वो थी यंग लोगों में करेक्टर स्ट्रेंथ्स के आउटकम क्या होते हैं, यानी उनकी वेलबींग, उनकी खुशी, उनकी कामयाबी, उनकी ज़हनी सेहत से इन किरदारी खूबियों का क्या ताल्लुक है। दूसरी जो हुई वो ये कि जो करेक्टर स्ट्रेंथ्स है, अगर हमारे में पाकिस्तानियों के तौर पे हम अपनी ये किरदार के में खूबियाँ रखते हैं, तो जब यही पाकिस्तानी बाहर काम करने जाते हैं तो क्या यही खूबियाँ इस्तेमाल कर रहे होते हैं? ये सिदरा जावेद ने की पंजाब यूनिवर्सिटी में। अब जो पहली है उसमें ये पता चला कि ये जो कैरेक्टर स्ट्रेंथ्स हैं चौबीस, ये तो तमाम कल्चर्स में एक ही तरह पाई जाती हैं और कल्चर के अंदर भी इसमें वेरिएशन है। कुछ लोग इनको कम इस्तेमाल कर रहे होते हैं, सब्र ज़्यादा कर रहे हैं, बहादुरी कम, शुक्रगुजारी ज़्यादा कर रहे हैं, होप है लेकिन सोशल इंटेलिजेंस इस्तेमाल नहीं कर रहे, तो होती सब में है। और इनका ताल्लुक लोगों की ज़हनी सेहत से, उनकी कामयाबी से और उनकी वेल बीइंग से है, उनकी खुशहाली से है, उनकी खुशी से है। ये पहली स्टडी का नतीजा था। दूसरी में ये पता चला कि जो लोग पाकिस्तान में हैं और जो सऊदी अरब में जाकर काम कर रहे हैं, वो एक स्ट्रेंथ में उनका फ़र्क आ रहा था, यानी वो वही इंसान बाहर चले गए हैं, वो ऑनेस्टी ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे थे जब वो सऊदी अरब के कल्चर में रह रहे थे और काम कर रहे थे। तीसरी हमने देखी महक रमज़ान ने कि कैरेक्टर स्ट्रेंथ्स जो हैं वो टीचर्स में कौन सी उनकी वेलबींग को प्रिडिक्ट कर रही हैं, उसका उसके साथ किस कोई रिश्ता है, उससे कोई फ़र्क पड़ता है। तो उनको पता चला कि पाकिस्तानी यूनिवर्सिटी टीचर्स में ऑनेस्टी जो है वो आपको खुशी की बजाय कुछ मसाइल से दो चार करती है। और अब कैरेक्टर स्ट्रेंथ्स जो हैं वो सेल्फ फॉरगिवनेस से कैसे रिलेटेड है, तो पता चला कि अगर आपने वर्चू और कैरेक्टर स्ट्रेंथ का इस्तेमाल ज़्यादा है तो आप ख़ुद को भी माफ़ करते हैं, दूसरों को माफ़ बाद में किया जाता है, पहले इंसान ख़ुद को माफ़ करता है और आगे चलता है। तो ये जो विया का मॉडल है, वर्चूज़ इन एक्शन का मॉडल है, इससे हमें क्या मालूम हुआ और ये किस तरह फ़र्क है इनमें। तो वो जो बुनियादी सवाल था कि क्या ये चौबीस छः के अंडर आती हैं या कुछ और है, हुआ ये कि जब ये अमेरिका ने मॉडल, अमेरिकन रिसर्चर्स ने ये पेश किया तो मुख्तलिफ़ मुल्कों ने इसके ऊपर अपना डाटा डाल के देखा तो पता चला कहीं तीन वर्चूज़ थी, कहीं पांच थी और पाकिस्तान में ये चार निकली। और ये चार जो हैं, एक का ताल्लुक जहन से है यानी कॉग्निटिव, जिसमें विजडम है, करेज है और टेम्परेंस है, यानी बहादुरी का ताल्लुक भी आपके दिमाग से है, दिल से नहीं है। और टेम्परेंस का मतलब होता है मोतदिल मिजाजी। ट्रांसेंडेंस यानी इंसानी सतह से एक और बुलंद तर तजर्बा करना, जिसमें ब्यूटी की अप्रिसिएशन, ग्रेटिट्यूड, होप और स्पिरिचुअलिटी यानी रूहानी ताकत आ रही। फिर विगर है, जिसका विगर का मतलब है जोश, जज्बा, ताकत, तवानाई, और उसके अंडर क्यूरोसिटी, क्योंकि आप में ताकत होगी तो आप तजस्सुस करेंगे। ह्यूमर यानी हिस्से मज़ाक, सोशल आईक्यू यानी सोशल इंटेलिजेंस, जेस्ट जज्बा, और इंटरपर्सनल जिसमें ह्यूमैनिटी और जस्टिस यानी इंसानियत और इंसाफ, ये चीज़ों का ताल्लुक इंटरपर्सनल इंसानों के दरमियान जो ताल्लुकात हैं उनमें जो किरदार की खूबियाँ ज़रूरी होती हैं वो ये दो नज़र आई। और ये चार का मॉडल बना जबकि इंटरनेशनल में छः का मॉडल था। मैं सिर्फ दो स्ट्रेंथ्स को इलस्ट्रेट करती हूँ।
बादलों में जब आपको सूरज की किरण फूट के निकलती है, वो होप की तरह है। होप हमें ये क्लैरिटी देती है कि अगर आगे कोई भी गैर यकीनी सूरत हाल हो, अनसर्टनिटी हो, हमेशा कोई ना कोई कॉन्फ्लिक्ट्स होंगे जिनको हम एड्रेस करेंगे, उनको हम ज्वाइन करेंगे उस स्ट्रगल को, चाहे वो सियासी स्ट्रगल हो, चाहे वो इंसाफ या ईमानदारी की हो या अपने हकूक़ के लिए हो। और इस स्ट्रगल में, कॉन्फ्लिक्ट की स्ट्रगल में हमेशा ये होप होती है कि हम कुछ जद्दोजहद, कोई तगोदो, कोई स्ट्रगल जो है उनमें से कुछ को ज़रूर जीत लेंगे। अब वो स्ट्रेंथ्स जो जिनका ताल्लुक देने और लेने से है, जो आप लोगों की मदद करते हैं, जिसमें ये स्लाइड इंटरनेशनल पॉजिटिव साइकोलॉजी में किसी ने पेश की थी, ये वो स्ट्रेंथ्स हैं जो हमारी हेल्प करती हैं। हम अपने गोल्स अचीव करते हैं, हम नए नए तरीक़ों से सोचते हैं, इमेजिन करते हैं और क्रिएट करते हैं, और हम देते और लेते हैं लोगों को। ह्यूमर कैसे एक स्ट्रेंथ है। कोरोना के ज़माने में जो बेस्ट जोक मैंने सुना वो ये था कि क्या पाकिस्तान से कोरोना ख़त्म हो गया? तो जवाब आया हाँ, चाइना का माल इतना ही चलता है। और ये तो सब जगह चल रहा था, लेकिन एक प्राइवेट जोक जो किसी खातून ने कहा कि मेरे ससुराल वाले वो तो हमेशा से सोशल डिस्टेंसिंग में बिलीव करते हैं। तो ह्यूमर एक बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है और बहुत मुश्किलात में आपका साथ देती है।